Hello my dear students, good morning. I am your LKG teacher from Tana English Medium School. So students, आज का हमारा सब्जेक्ट है हिंदी और हिंदी में हमने लाइंस तो सीख ली है, अभी हम सीखेंगे स्वर। आप बोलते थे ना, हम बोलते थे पता है अ आ ई ई वाली राइम्स, वो राइम्स के आज हम स्वर सीखेंगे लिखना। ओके, तो सबसे पहले आपको अपनी हिंदी की सी डब्ल्यू बुक निकालनी है and open your book, page number ten, one zero ten. आपको ये वाला पेज निकालना है और इसमें है स्वर का पहला वर्ण अ। ओके, आज हम ये फर्स्ट वर्ण सीखेंगे अ। Okay, so let's start. So students देखो यहाँ पे ये कौन सा वर्ण है स्वर में, देखो यहाँ पे कितने सारे ये वर्ण लिखे हुए हैं, ये क्या है स्वर। ओके, तो सबसे पहले हम ये रिपीट कर लेते हैं सब, तो आपको पता चल जाएगा कि हिंदी में स्वर में पहला वर्ण कौन सा आता है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट अ, आ, ई, ई, उ, उ, नेक्स्ट री, ए, ऐ, ओ, औ, अम, आहा। ओके, तो ये सारे स्वर हमने वन टाइम रिपीट कर लिए। तो अभी ये सारे स्वर में से पहला वर्ण हम कौन सा बोले? अ। तो आज हम सीखेंगे अ। तो देखो यहाँ पे लिखा है अ। अ से क्या होता है? यहाँ पे मैंने ड्रॉ किया है, ये क्या है? अनार। अ से अनार, हम बोलते हैं ना अ से अनार, आ से आम। तो फर्स्ट वर्ण का है अ से अनार। ओके, तो चलो अभी आपकी बुक में ऐसे आपको डॉट्स दिए गए हैं पूरे पेज में, ये सारे डॉट्स आपको ट्रेस करने हैं, तो हमारा वर्ण अ बन जाएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं यहाँ पे। और देखो हमने पहले से ही लाइन्स सारी सीख ली है, sleeping line, curve, slanting line सीखी है ना सब, तो उसी से ये अ बनाना हम सीखेंगे। तो देखो यहाँ से मेरे साथ आप, अ, स्टार्ट करो, कर्व्स, अगेन कर्व्स, फिर यहाँ पे sleeping line and standing line, और फिर ऊपर यहाँ पे करनी है आपको स्लीपिंग लाइन। तो ये क्या बना हमारा अ। नेक्स्ट फिर से करेंगे हम Curves, again curves, sleeping line, standing line, again sleeping line. ये क्या बना? अ। देखो यहाँ पे ये कर्व्स, अगेन कर्व्स, फिर यहाँ पे स्लीपिंग लाइन, फिर स्टैंडिंग लाइन करनी है, एंड then again यहाँ पे ऊपर स्लीपिंग लाइन। तो ये बना अ, अ से अनार। नेक्स्ट फिर से हम करेंगे। देखो अभी आपको एक एक पार्ट करके दिखा रही हूँ, उसी तरह आपको करना है। यहाँ पे हमने किया कर्व्स, किया, नेक्स्ट अगेन कर्व्स, फिर यहाँ पे स्लीपिंग लाइन, फिर यहाँ पे standing line, again sleeping line. ये क्या बना? अ, अ से अनार। अभी आपको ऐसे मेरे साथ ये डॉट्स को ट्रेस भी करना है और ये बोलना भी है। चलो फिर से हम करेंगे। Curves, again curves, sleeping line, standing line, sleeping line. अ से अनार। वेरी गुड स्टूडेंट्स, हमने ये फर्स्ट वाली लाइन तो कर ली, अभी हम नेक्स्ट वाली लाइन करेंगे। Curves, again curves, sleeping line, standing line, ये स्लीपिंग लाइन। ये बन गया हमारा वर्ण अ, अ से अनार। अभी आपको फिर से करना है कर्व्स, ये डॉट्स है ना, बिल्कुल इसको ही आपको ट्रेस करना है। ओके, अ से अनार। फिर से हम करेंगे यहाँ पे अगेन कर्व्स, स्लीपिंग लाइन, फिर standing line and sleeping line. अ से अनार। अभी फिर से करेंगे। अभी देखो फिर से मैं आपको पार्ट्स में सिखा रही हूँ ताकि आपको ना समझ में आए तो फिर से समझ में आ जाए। ओके, तो मेरे साथ करो। कर्व्स, अगेन कर्व्स, फिर स्लीपिंग लाइन। किया स्टूडेंट्स? वेरी गुड। फिर यहाँ पे स्टैंडिंग लाइन, फिर यहाँ पे ऊपर स्लीपिंग लाइन। अ से अनार। वेरी गुड। अभी चलो थर्ड वाली लाइन करते हैं हम।
आपको ये ध्यान रखना है कि आपको बिल्कुल ये डॉट्स है उसके ऊपर ही ट्रेस करना है। ओके, ये डॉट्स है ना, वहाँ पे ही आपकी पेंसिल का पॉइंट चलना चाहिए। यहाँ से बाहर अगर आप ऐसे करोगे तो ये तो रॉन्ग होगा, क्योंकि ये डॉट्स में तो ट्रेस हुआ ही नहीं, हमें तो ट्रेस करना है। ये तो यहाँ पे बाहर निकल गया तो ये रॉन्ग होगा। अगर आप ऐसे करोगे ना तो ये रॉन्ग होगा। ऐसे नहीं करना है, बिल्कुल इसके ऊपर ही ट्रेस करना है। जैसे कि ये curves, again curves, sleeping line, standing line and sleeping line बनाना ये अच्छे से। तो इसी तरह से आपको भी डॉट्स के ऊपर ही अपनी पेंसिल चलानी है। अ से अनार। और अगर ऐसा कुछ भी हो जाए तो वो आप इरेजर से इरेज कर देना। फिर से हम लास्ट वाला करेंगे। कर्व्स, कर्व्स के बाद क्या करना है students? Yes, very good. Again curves, फिर yes, sleeping line, standing line, sleeping line. तो ये बना हमारा अ, अ से अनार। ओके, और आपको ये ट्रेस करना है तो यहाँ से, यहाँ से ऐसे स्टार्ट नहीं करना है, यहाँ से ही ऑलवेज स्टार्ट करना है आपको। ओके, कर्व्स से, यही है इसकी राइट मेथड है। तो इसी तरह से आपको इसके नीचे लाइन से वो कंप्लीट करनी है। ओके स्टूडेंट्स, और साथ ही साथ बोलना है अ से अनार, अ से अनार, ऐसे आपको बोलना भी है और प्रैक्टिस भी करनी है। तो चलो स्टूडेंट्स, इसके साथ हम थोड़ा सा होमवर्क भी कर लेते हैं। So students, take out your Hindi HW book and open your book, page number 10। इसमें भी आपको पेज नंबर 10 में अ दिया गया है। इसी पेज में आपको अपना होमवर्क भी कंप्लीट करना है और CW में आपका वर्क भी कंप्लीट करना है। Okay students, thank you.